बैगन का भरता बनाना और रिष्टे निभाना लगभग एक जैसा काम है है की नहीं? नहीं मानते हैं? देखिए बैगन का भरता बनाने में बैगन को भूना और मसला जाता है और रिष्टों में आपको फर्द सिर्फ इतना है कि भर्दा हम स्वार्द के अनुसार बनाते हैं और रिष्टे हम स्वार्द के अनुसार लेवाते हैं उस दिन देड़ तक पढ़ाई करके मैं अभी मुश्किल से एक घंटा ही सोया था इन्होंने कह दिया टाइम की कमी कहानी लंबी है सुनाओ की ना सुनाओ बताईए तो उस दिन देड़ तक पढ़ाई करके मैं मुश्किल से एक घंटा सोया था कि मम्मी ने जगा दिया कि उठो शालू की सास मर गई है नीन तूटते ही सबसे पहले मैंने घड़ी की तरफ देखा और फिर मम्मी की घड़ी पर तीन बज रहे थे मम्मी के चेहरे पर बारा दरसल शालू दीदी जो थी हमारी दूर की बुगा की लड़की थी जिनको मैंने अपनी जिन्दगी में सिर्फ एक बार देखा था उनकी शादी में उनके साथ हमारे रिष्टे का महत वह बस इतना था कि हम लोग कानपूर में रहते थे उनका पूरा परिवार बाहर रहता था और उनके माइके वालों की आपचारिकता पूरी करने के लिए हम लोग खाड़े हो जाते थे तो मम्मी ने जो ये ब्रेकिंग न्यूज दी इसका मुझ पर कुछ खास असर पड़ा नहीं और मैं आग बन करके फिल लेड गया मम्मी ने मेरी कमीज पकड़के जग जो रहा कि उठो हम कह रहे हैं शालू की सास मर गई तुम फिर सो गए क्या है मम्मी ने अब शालू दी थी कि सास मर गई है तो क्या करें आप उनको फिर से जिंदा तो हम कर नहीं सकते मेरा ये जवाब देना था कि मम्मी के चहरे पर वैसे भाव हो गया जैसे को कपड़े कूटते साहमें मुंग्री से कपड़े कूटती है तो कपड़े को देखके जो भाव होते हैं वैसे मुझको देखके हो रहे थे तो इससे पहले कि हम कूटे जाते तो उठ गया फिर एक फासिवादी सरकार की तरह बिना मेरे अधिकारों की चिंता किये मम्मी ने आदेश चारी कर दिया कि उठो और तयार हो जाओ शालू के घर जाना है अभी जाना है अब इतिहास गवा है कि दुनिया का बड़े से बड़ा करांती कारी भी अपनी मा के आगे सरेंडर हो जाता है तो मैं किस खेट की मूली था तयार हो के निकल लिए रात का वक्त था, शालू दीदी के घर पहुशने में जादा टाइम नहीं लगा, शालू दीदी के घर के सामने, गाडियों की लाइन लगी हुई थी, लोगों की भीड लगी हुई थी, लेकिन ये जो भीड थी, ये शालू दीदी की सास की वज़े से नहीं थी, इसकी वज़ जो इंकम टैक्स नहीं भरते लोग घर के सामने कुर्सियां लगा के बैठे होए थे और एक दूसरे के सामने आपस अपने आपको गरीब सावित करने कोशिश कर रहे थे अब ये भी गौर करने के बात है कि हिंदुसतान में रइसों की ये तहजीव है कि कभी भी कबूल नहीं करते कि हम रइस हैं उनसे पूछो कि बहुत की कि इतना कमाल है कि हो अब सो डाल रोटी चल रएगी इसके दो कारण होते हैं कि एक तो सज्जन बने रहते हैं दूसरा टैक्स बचा लेते हैं फैर जैसे ही मैंने स्कूटर रोकी मम्मी बिना रोके घर के अंदर चली गी वो रास्ते भर से अपने अंदर का सारा दुख इखटा करते हुए आ रही थी अपने मेमरी बैंक से शालू दीदी की सास की सारी यादे खंगालती हुई मुझसे बोली थी बताओ शादी के वक्त तो कितना तंदुरुस्त थी कितना तो नाची थी कोई भरोसा नहीं जिंदगी के आज कल हम बता रहे हैं किसी की मौत पर बड़े से बड़ा प्रैक्टिकल आत्मी भी फिलोस्फर हो जाता और शालू दीदी के घर में उस दिन ऐसे फिलोस्फरों की लाइन लगी हुए थी अब एक सज्जन थे जो गाहे बगाहे बिना मांगे गीता का ग्यान दिये जा रहे थे कि भाई यह तो शरीर है जो मरा है आत्मा तो अमर है शरीर के मरने पर क्यों रोना भाई यह जनाब पेशे से प्रोपर्टी डीलर थे और एक साल पहले प्रोपर्टी भी आद में पिट गए थे तो अब गनर लेके चलते थे खेर शालू दीदी के घर के अंदर एक कमरा अलग से अलोटेट था जहां पे सारी औरतें बैठके शोक मना रही थी शालू दीदी भी वही बैठी हुई थी मम्मी जैसे ही वहाँ गई उन्हों सबसे पहले शालू दीदी को थोड़ी सांतुना दी और फिर वह सवाल पूछा जिसको पूछने का कोई फाइदा नहीं होता मगर पूछता हर कोई है क्या हो गया था अब शालू दीदी ने भी डीटेल में बताना चालू करा का वदा मामी मम्मी को बैगन का भरता बहुत पसंद था है कि आज चाम कोमसे बोली कि बैगन का भरता खाने का मन हो रहा है बनादो तो हम बैगन बरता बनाने लग हैं तब तक उनकी आंख लग गई पिर हम को ठाने गए तो वो उठी नहीं है बर्तावी तरह बहुत जगए टाइम नहीं हाँ TV прим अब जब एमोशनल हो गई अब जब एमोशनल हो गई तो सारी अवरतें उनको चुप करने में लग गई मम्मी नमको इशारा किया कि जाओ किचन से जा के पानी ले आँ अब मैं किचन में गया और गिलाज जून रहा था कि मेरी नजर एक स्टील की प्लेट से टकी कड़ाई पर पड़ी अब मैं आपको बता चुका हूँ कि मैं बिना कुछ खाय प्ये सोया था तो मैंने प्लेट उठाई तो देखा बैगन का भरता और बगल में कैसरॉल लख था दिसमें रोटियां थी तो मैंने एक रोटी में थोड़ा सा भरता लिया और खा गया बरते में नमक जादा था अब पानी लेकर जब हम शालु दिल के मार मार के रो रही थी कि हाय मम्मी भरता बिना खाय ही चली ले अब पानी उनको दे रहे तो हमारा मन किया कि उनसे कह ले कि दीदी, दिल छोटा मत करो, बरते में नमक जादा था, अच्छा हुआ अंटी बीना खाई चेली, लेकिन मैंने फिर अपनी भावनाओं पे काबू किया, और जीजा जी के पास जाके बैठ गया, जीजा जी अपनी मा के शव के पास बैठे हुए थे, आखे बंद करके, उनक आप ही जिम्मेदारी ले ले ली थी, शव के पास अगरबत्ती जलाने की, अब देखिए कि इंसान में आप कुछ भी कर लिजे, दुनिया में, इंसान की उकात बस इतनी है, कि मरने के कुछ गंटे बाद आपके पास अगरबत्ती से खुश्बू करनी बढ़ती है, वो वही कर रहे थे, मैं वहाँ बैठा तो मेरे पेट में उबाल आने लगा, अब मुझे गिल्टी कॉंश्यस होने लगा कि शालू दिरी की साज जो है, मुझे उनके हिस्से का बरता खाने का बदला ले रही है, तो मैं पसीना वसीना आने लगा सब, आखे तंगने लगी, जबान ब तब एक अंटी ने मुझे से पूछा कि रात में क्या खाया था, कुछ नहीं है, ऐसा ही सो गयते बिना खाया, ममी ने जवाब दिया, यह सुनके शालू दिदी की बहनता जाकर, कि कुछ नहीं खाया था, इसलिए बीपी लोग हो गया होगा, कि चन में भरता रखा है, हम ले दिदी फिर जाने लगी, अरे दिदी रूको नहीं खायेंगे भरता, उसमें नमक जादा है, अब मेरे मुझ से निकल गया, और सब लोग हम को गूर के देखने लगे, अब जो सब गूर के देखने लगे, तो मन मन वह नहीं जवाब आता है, कि अब क्या सफाई ने, क्या पिर कहें कि सुनियेगा, कि कोई उमीद बर नहीं आती, कोई सूरत नजर नहीं आती, मरते हैं आर्जू में मरने की, मौत आती है, पर नहीं आती, काबा किस मूँ से जाओगे गालिब, शर्म तुंको मगर नहीं आती, शुकुरा, तो यह थी कहानी?